है कि Canton आट सब्सस्वाद करता हूं सेवन मिन्ट ट्रिक्स वाले हैं तो आग देखने वाले हैं जैसे क्पो पता है कि जो यह सेवन मिन्ट ट्रिक्स है उस्क्कों मेरी वही बाते होती है जो two में चल रहा होता है, जो exam में पूछा गया होता है, तो वे एक दो सवाल रेल्यो में देखने को मिला, इसलिए मुझे लगा यार यार यह सवाल आपको जानने चाहिए, यह सवाल मतला आपको समझनी चाहिए, तो देखते हैं कि विश्व के परमुक बड़े मरोस्थल, कैसे मर इनफोर्मेशन देता हूँ, कि अभी UPSI विकेंसी आई है, आपको याद होगा, और UPSI को railway के सब्स्रिप्थन में अटास कर दिया गया है, मतलब क्या है, कि अगर आपके पास railway का सब्स्रिप्थन है, तो आप UPSI के क्लास कर सकते हो, यानि अब एक साथ दो फाइड़े, मत आपका गुरुपडी का पेपर है, बिल्कु जवाइन कर सकतो बच्चे हमारे साथ, ये पूरी UPSI की टीम है, चली, इसके बात ही करेंगे, लेकिन देखते हैं, आज का सेशन क्या है हमारा, कि 7 मिनिट ट्रिक्स के बात करें, विस्टो के परमुख बड़े मरुस्थन और व गोल्ड, एक गर्म मरुस्थल और एक थंडी मरुस्थल, तो अब जब देखो कि थंडी मरुस्थल किसे कहेंगे, थंडी मरुस्थल की बात करें, तो ये वाला जो रिजन देख रहे हो, ये आर्क्टिक पोलर, अंटार्क्टिक पोलर, ये थंडी मरुस्थल है, अगर गर्म मरोस्थल के बात करेंगे यह सहारा देख पाते हूँ आप जो Ав्रीका में या गरम है आरे बात समझते हूँ यह a अब देख सक्तो कई सारे मरोस्थल ऐसे हूंगे ज़िए ओस्यार मरोस्थल है ते कौन सा मरोस्थल कहाँ है कहां नहीं है यह देखें समझते हैं रेगिस्तान मारोस्तान ऐसे भवगोलिक छेतरों को कहा जाता है जहां जलपात अन्खेतरों को डेखे था काफ़ी काम होता है जलपात यानि वरसा ततह हम पात का यूग मतलब जहां पर हम कुछ उपज नहीं कर सकते हैं मोटा मोटी यह समझे चाहिए वह गरम हो यह थंदा हो अभी अगर पूछ दिया जाए आपसे किसार सब्विश्व का सबसे बड़ा मरोस्थल हम लोग फटाक से कहते हैं सहारा लेकिन अगर विश्व के सबसे बड़ा मरोस्थल की बात करते हैं तो हम यह भूल जाते हैं किसार उसमें ठंदी मरोस्थल भी आती है तब अंटार्क्रिका लेकिन अगर कहें कि विश्व के सबसे बड़ा गरम मरोस्थल तब जाकरा कर सहारा होगा यह बेसिक चीजे हम समझ नहीं पाते हैं उन जब की चर्चा करेंगे आज की इस वीडियो में है तो दूसरे सब्दों में कहें कि कैसा अस्थान जहां पानी नहीं होता है और दूर दूर तक रेत ही रेत होता है वो गरम मरुस्तल है अब रेत ही रेत के जगा पे कर दें होता है जिसे हम कोल्ड डेज़त कहें गलेशियर कहें ठंडिय मरुस्तल कहें पिर्थवी की सतह का पिर्थवी की छेतरफल का पांचमा भाग रेगिस्तान है पांचमा भाग फिप्त पार्ट रेगिस्तान है चाहे वो कोल्ड हो या होट हो तो विश्व के परमुक बड़े म डुक्त अरुस्फ्ट्रिख करускा ट्रीक क्या है। AWW S Rapha 5 111 यह विभक झाना जरता प्यात होगा है कि यह А waren好亦 क्रूं मतलब समझते हैं हैं आसांप काली हैं आही देखें समझते हैं यह पर अनम्टक्डिका सब घर्टे करम की बात करनें सबसे बड़ा महरुआ स्थन अंतर्टिका का यह सामर हुशता लें मिंत्त को ऐसे वह और रुषता लें हुआIR इसके बाद आर्क्टिक धेकरे ओ इसके बाद आरग्तिक अंटक्तिक यानि गडशिशन अ उर्टार्च जाने नॉर्थ पारट इसके बाद सहारा इसके बद ऑस्टेलियर्ड रेगश्तान अ शका समय этक हो इसा पर समझना रही है और फिर मंगोलिया इसको गोवी भी कहते हैं मंगोलिया डेजट और पिर काली यानिक कालाहा। दिए कालाहरी रिश्तान तो क्या है फिर से ट्रिक करेंगे बार करों फिर से एक बार करेंगे लो आहां आर्सा अंटाक्तिक का पीर दुसरे पर प्र आर्क्टिक आर्क्ठिक थिसbest नंबर सहारा चौत्रे नमबर पर ऑस्टेलियन डेजट चो दच्छिन कहां कि दसनी गुलारद में और फिर अरेबियन डेजट फिर मंगोलिया डेजट और पिर कालाहरी डेजट कालाहरी डेजट जानि आसाम काली है यह उसका ट्रीक हो गया क्योंकि जब आपको पता है जिसका कोई अर्षा नहीं हो अगर गरम पुछता है तब सबसे बना जाकर आपको सहारा होगा तब जाकर आपका सहारा होगा ठीक है यह थी आज की ट्रिक्स उम्मिद करते हैं चीज़ें समझ में आई होगा फिर जब मैं बता दूँ कि UPSI की विकेंसी एक अपरेल से फॉम फिलप होगा आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे साथ रेलवे वाले कैटेग्रे में जरूर क्योंकि आपको अलग से भागने की जरूरत नहीं है जिसमें पुरी ये UPSI की टीम है और मेरा कूर्स चल रहा है थिवरी इस इसी एक्जाम में जहां मैं पॉलिटी पढ़ा रहा हूं तो आप ज्वाइन कर सकते ह हैं और अगर ये ट्रिक्स मजा आया समझ में आया अच्छा लगा हो तो लाइक जरू करिएगा मिलते हैं फिर से कुछ नए ट्रिक्स में तब तक के लिए सुक्रिया